Good morning, welcome to online Gurukulam. कैसे हैं दोस्तों आप सभी? दोस्तों आज है 28 दिसंबर और 28 दिसंबर का टॉप करंट अफेयर्स लेकर मैं आपके सामने एक बार फिर हाजिर हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप नए व्यूअर्स और अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकॉन हिट ज़रूर करें ताकि आपको निरंतर और सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। इसके अलावा यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बिना देरी किए आज के पहले प्रश्न की तरफ हम चलते हैं। दोस्तों आज का पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 2018 का विषय निम्न में से क्या था? तो यहाँ पर आपको देखना होगा कि ने, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे, आपको क्या बताना है, नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे जो था वह 2018 की जो थीम थी वह क्या थी? तो इसका ऑप्शन ए नंबर जो है उपभोक्ता शिकायतों का समयबद्ध निपटान। क्या है दोस्तों? उपभोक्ता शिकायतों का समयबद्ध निपटान जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। यहाँ पर हम इस प्रश्न के जो आसपास की जानकारियां हैं उनको देख लेते हैं। देखिए 24 दिसंबर को हर साल राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस हम मनाते हैं। क्या मनाते हैं दोस्तों? राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस हम हर साल 24 दिसंबर को मनाते हैं। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको यहाँ पर जानकारी दे दूं कि 24 दिसंबर को क्यों मनाते हैं, क्योंकि इसी दिन 1986 में हमारा जो है उपभोक्ता संरक्षण अधिकार जो जो अधिनियम था इसको हमने स्वीकार किया था। ठीक है, इसके अलावा विश्व उपभोक्ता दिवस हम कब मनाते हैं दोस्तों? 15 मार्च को, याद रखना। राष्ट्रीय हम कब मनाते हैं? 24 दिसंबर को, और विश्व उपभोक्ता दिवस हम कब मनाते हैं? 15 मार्च को हम इसको मनाते हैं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी प्राप्त होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों। इससे पहले बता दूं, आज के हमने जो लाइक का टारगेट रखा है वह रखा है 500। तो इस वीडियो में हमें 500 जो है लाइक मिलने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम प्रश्न देखते हैं क्या है। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत का पहला संगीत संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, क्योंकि भारत का पहला संगीत संग्रहालय यहाँ पर स्थापित किया जाएगा। तो कहाँ पर किया जाएगा दोस्तों? तमिलनाडु में। मतलब कि बी ऑप्शन जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अच्छा, यह जो है तमिलनाडु में कहाँ पर स्थापित किया जाएगा? थिरुबरई में। ठीक है, थिरुबरई में स्थापित किया जाएगा। अच्छा, थिरुबरई में ही क्यों किया जाएगा? क्योंकि मैं आपको बता दूं, कर्नाटक संगीत के त्रिनेत्र में से एक त्यागराज जो है, इनका जन्म स्थल है थिरुबरई। क्या है? त्यागराज का जन्म स्थल है थिरुबरई। ठीक है, और त्यागराज कौन है? कर्नाटक जो है संगीत है इसके त्रिनेत्रों में से एक है। अब यहाँ पर आपने देखा कि कर्नाटक संगीत के त्रिनेत्र, तो हमने त्यागराज तो देख लिया, अब तो दो आपके मन में आ रहा होगा कि दो और कौन है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर त्यागराज के अलावा मुथुस्वामी दीक्षितार, ठीक है, और श्याम शास्त्री। कौन कौन दोस्तों? त्यागराज, मुथुस्वामी दीक्षितार दीक्षितार और श्याम शास्त्री जो है, इनको कर्नाटक संगीत का क्या बोला जाता है? त्रिनेत्र या त्रिमूर्ति इनको बोला जाता है।
ठीक है। अच्छा, एक बात और, कर्नाटक संगीत जो है भारत के शास्त्रीय संगीत की दक्षिण भारतीय शैली का नाम है। क्या है दोस्तों? भारत की जो शास्त्रीय संगीत की दक्षिण भारतीय शैली है इसको हम कर्नाटक संगीत के नाम से जानते हैं, जो कि हमारे उत्तर भारत की जो हिंदुस्तानी संगीत है इससे बिल्कुल अलग है। ठीक है, क्या है? इससे बिल्कुल अलग है। दोस्तों यहाँ से एक और प्रश्न आपके एग्जाम में बहुत अधिक बनता है और आगे भी एग्जाम में बन सकता है। प्रश्न यह बनता है कि कर्नाटक संगीत के जो है पिता किसे कहा जाता है? तो आंसर रहेगा पुरंदर दास। क्या रहेगा दोस्तों? पुरंदर दास को जो है इसका आंसर जो है इसको इसका पिता कहा जाता है। तो इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। आगे चलते हैं हम। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर और प्रश्न जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है, भारत की कौन सी इंजन रहित ट्रेन ने 180 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ट्रायल किया है? दुनिया जहां दोस्तों 500-700 की स्पीड से जो है आगे बढ़ रही है, हमारा भारत अभी भी 180 किलोमीटर की रफ्तार पाने में कामयाब हुआ है। फिर भी जो भी पाया है बहुत अच्छा है। तो दोस्तों कौन सी ट्रेन है? ट्रेन 18, मतलब कि सी नंबर ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। ट्रेन 18 ने जो है 180 किलोमीटर, 18 से 180 याद रखना आप, 180 किलोमीटर की रफ्तार जो है इसने पा लिया है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ से आपसे बन सकता है कि इस ट्रेन का ट्रायल जो है कहाँ से कहाँ किया गया, तो इसका आंसर रहेगा दिल्ली से प्रयागराज। ठीक है, प्रयागराज का पुराना नाम क्या है? इलाहाबाद, याद रखना, दिल्ली से प्रयागराज के बीच में इसका ट्रायल किया गया था। चलिए आगे चलते हैं हम। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। प्रश्न यह है कि किस बैंक ने जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए 2021-2025 का फंड दोगुना कर 200 अरब डॉलर कर दिया है। तो क्या है दोस्तों, किस बैंक ने जो है जलवायु परिवर्तन से लड़ने के लिए 2021-2025 का जो फंड था उसको दोगुना करके 200 अरब डॉलर कर दिया है। तो आंसर क्या रहेगा दोस्तों इसका? वर्ल्ड बैंक, मतलब कि विश्व बैंक। बी नंबर का ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। आगे बढ़ते हैं हम। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और प्रश्न है, जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के समापन अवसर पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत को किस वर्ष के शिखर सम्मेलन की मेजबानी मिलने की घोषणा की है? यह भारत के लिए गर्व की बात है। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जी ट्वेंटी के शिखर सम्मेलन के समापन पर जो है किस वर्ष की मेजबानी भारत को जो है प्राप्त हुई है। तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा 2022। ठीक है, इसका आंसर क्या रहेगा? 2022। चलिए जी ट्वेंटी के बारे में हम थोड़ी सी यहाँ पर जान लेते हैं। देखिए जी ट्वेंटी जो है विश्व की उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का, 20 ऐसी अर्थव्यवस्थाओं का एक संगठन है। ठीक है, इसके बारे में हम देख लेते हैं कि 2018 में जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ। सबसे पहला प्रश्न तो यहाँ से बनता है। तो जी ट्वेंटी का जो है 2018 में जो शिखर सम्मेलन हुआ, मैंने कल भी इसको प्रश्न के बारे में बताया था, लेकिन आज भी आप यहाँ पर इसकी कुछ एडिशनल जानकारी मैं दे देता हूँ। ब्यूनस आयर्स में, ठीक है, कहाँ पर हुआ? ब्यूनस आयर्स में, जो कि अर्जेंटीना की राजधानी है। और यहाँ पर जो 2018 में शिखर सम्मेलन हुआ है, यह जी ट्वेंटी का तेरहवां शिखर सम्मेलन था। कौन सा था दोस्तों? तेरहवां शिखर सम्मेलन। अब आपसे प्रश्न बनेगा कि चौदहवां शिखर सम्मेलन कहाँ पर होना है 2019 में, ठीक है। चौदहवां शिखर सम्मेलन 2019 में होना है, तो कहाँ पर होगा दोस्तों यह? तो इसकी मैं आपको यहाँ पर बता दूं, यह होगा ओसाका, ठीक है। जापान का एक शहर का नाम है ओसाका, यहाँ पर 2019 में चौदहवां शिखर सम्मेलन होगा। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ एक और हो जाती है कि 2022 में जो भारत में शिखर सम्मेलन होगा वह कौन से नंबर का होगा दोस्तों? वह होगा सत्रहवें नंबर का। कौन से नंबर का? सत्रहवें नंबर का, ठीक है। इस प्रश्न से हमें इतनी जानकारी मिलती है। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न हम देखते हैं। यहाँ पर प्रश्न है कि मध्य प्रदेश की वह सुंदरी कौन है जो वर्ष 2019 में मिसेज यूनिवर्स में देश का प्रतिनिधित्व करेंगी। तो मध्य प्रदेश की यह युवती है, युवती है दोस्तों, जो कि वर्ष 2019 में होने वाले मिसेज यूनि, मिसेज यूनिवर्स में देश का प्रतिनिधित्व करेगी। तो इसका आंसर क्या रहेगा? दिव्या पाटीदार जोशी के। ए ऑप्शन जो है इसका दोस्तों बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए दिव्या पाटीदार जोशी के बारे में हम थोड़ी सी जानकारी यहाँ प्राप्त कर लेते हैं। दिव्या पाटीदार जोशी यह मध्य प्रदेश के रतलाम की रहने वाली हैं और वर्ष 2018 में इन्हें मिसेज इंडिया, क्या दोस्तों, मिसेज इंडिया, ठीक है, याद रखिए इनको यह खिताब दिया गया है। यह खिताब इनको जो है मिसेज इंडिया का जो कार्यक्रम आयोजन हुआ था दिल्ली में, यहाँ पर इनको यह दिया गया है। और 2019 में मिसेज यूनिवर्स के लिए यह जो है भारत का प्रतिनिधित्व करेंगी। चलिए आगे चलते हैं हम। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और प्रश्न यह है कि हाल ही में 106वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस कहाँ आयोजित की जाएगी। दोस्तों आपको देखना होगा 106वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस, ठीक है, तो कहाँ पर आयोजित की जाएगी दोस्तों यह? इसका जो आंसर रहेगा वह रहेगा पंजाब, ठीक है, मतलब कि बी ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। अब कब किया जाएगा दोस्तों यह जानकारी आप देख लीजिए, 3 से 7 जनवरी 2019 में पंजाब की लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी जो कि जालंधर में स्थित है, और यह जो है जो भारतीय विज्ञान कांग्रेस है पहली बार जालंधर में यह की जा रही है, ठीक है। यह कौन सा नंबर रहेगा? 106वां आपने देख लिया। लेकिन आपसे प्रश्न बनेगा कि वर्ष 2018 में 105वीं विज्ञान कांग्रेस हुई, वह कहाँ पर हुई? तो इसका आंसर क्या रहेगा? मणिपुर यूनिवर्सिटी इम्फाल में। कहाँ पर दोस्तों? मणिपुर यूनिवर्सिटी इम्फाल में 105वें, ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन किया गया था। दोस्तों इसका मुख्य अतिथि कौन होते हैं? इसके होते हैं भारत के प्रधानमंत्री, ठीक है, मतलब कि नरेंद्र मोदी जो हैं इसके मुख्य, इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि रहेंगे। चलिए आगे चलते हैं हम। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य को सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है यह। तो सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज प्रदान करने वाला पहला भारतीय जो है राज्य कौन सा बन गया है, हम देखें यहाँ पर, इसको हम अटल आयुष्मान उत्तराखंड योजना के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर रहेगा उत्तराखंड गवर्नमेंट में, ठीक है। उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं वह त्रिवेंद्र सिंह रावत हैं और यहाँ की जो राज्यपाल हैं वह अभी नए नियुक्ति इनकी नई हुई है, तो नाम क्या है इनका, बेबी रानी मौर्य, ठीक है। आंसर देखिए, बेबी रानी मौर्य, ठीक है, मौर्य, यह जो है यहाँ की राज्यपाल है। अच्छा, उत्तराखंड के बारे में एक थोड़ी सी जानकारी हम प्राप्त कर लेते हैं। उत्तराखंड जो है उत्तर प्रदेश से अलग होकर 9 नवंबर 2000 को एक अलग स्टेट बना उत्तरा, और जब 2000 को अलग हुआ था तो इसको जो है उत्तराखंड के नाम से नहीं उत्तरांचल के नाम से जानते थे, लेकिन 2006 में जो है इसको हम 2006 से इसको उत्तराखंड के नाम से हम जानते हैं। तो दोस्तों यह थी इस प्रश्न की जानकारी। आगे चलते हैं हम, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, और प्रश्न है कि हाल ही में मोहम्मद रफ़ी अवार्ड किसे दिया गया है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए लक्ष्मीकांत शांताराम कुडालकर और उषा थिमोही, मतलब कि सी ऑप्शन जो है इन दोनों को दिया गया है। देखिए ठीक है, उषा थिमोथी और लक्ष्मीकांत शांताराम कुडालकर को यह जो है मोहम्मद रफ़ी अवार्ड दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं, अगला प्रश्न है, शायद यह प्रश्न हमने तेईस तारीख भी को भी शामिल किए थे जब इसने लॉन्च किया था, ठीक, मतलब लॉन्च करने वाला था लेकिन अब इसको लॉन्च कर दिया गया है, तो एक और बार हमने शामिल कर लिए हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है। हाल ही में किस देश ने गूगल से प्रतिस्पर्धा करने हेतु अंतरिक्ष आधारित ब्रॉडबैंड के लिए अपना पहला उपग्रह जो है यहाँ पर प्रक्षेपित किया है? पहला है इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो किसने किया दोस्तों ऐसे कारनामे? चीन ही करता है। तो चीन ने जो है गूगल से प्रतिस्पर्धा करने के लिए अंतरिक्ष अंतरिक्ष आधारित ब्रॉडबैंड के लिए अपना पहला उपग्रह प्रक्षेपित किया है। चलिए आगे चलते हैं। दोस्तों यदि आपको पसंद आ रहे हों तो प्लीज़ आप लाइक ज़रूर करें, आपका एक लाइक हमारा मनोबल बढ़ाता है और आने वाले दिनों में हम आपके लिए और अच्छे करंट अफेयर्स लेकर आएंगे। तो नेक्स्ट प्रश्न हम यहाँ पर देखते हैं। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने अटल बिहारी वाजपेयी की जयंती पर राज्य के ग्रामीण छात्रों के लिए भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना करने की घोषणा की है? तो यहाँ पर आप देखिए, भारत रत्न अटल बिहारी वाजपेयी इंटरनेशनल स्कूल की स्थापना करने की घोषणा किसने की है दोस्तों? देवेंद्र फडणवीस सरकार, मतलब कि महाराष्ट्र सरकार ने इसकी घोषणा की है। आप मुझे कमेंट्स में महाराष्ट्र के राज्यपाल का नाम जरूर बताएं। चलिए आगे हम देखें, अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर। हाल ही में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा ने घोषणा की है कि वे घोषणा की है कि भारत के सबसे बड़े कैंसर संस्थान का उद्घाटन जनवरी 2019 में किस राज्य में किया जाएगा? तो दोस्तों इसका आंसर रहेगा हरियाणा, मतलब कि ए ऑप्शन जो है इसका करेक्ट आंसर है। और हरियाणा के झज्जर में किया जाएगा। कहाँ पर किया जाएगा? हरियाणा के झज्जर नामक स्थान पर इसका उद्घाटन किया जाएगा जनवरी 2019 में। और भारत का यह जो है सबसे बड़ा कैंसर संस्थान होगा। इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिए, आपसे एग्जाम में इस तरह के प्रश्न बनते हैं। दोस्तों आज का एक प्रश्न है जिसको आप जो है कमेंट्स बॉक्स में मुझे बताइए कि इसका आंसर क्या रहेगा। आने वाले दिन में, मतलब कि 29 दिसंबर का जो करंट अफेयर्स रहेगा, मैं उसका आंसर आपको वहां पर बता दूंगा। तो इसका मुझे आंसर आप जो है कमेंट्स में बताइए। हाल ही में किस राज्य की विधानसभा ने विरोधी भीड़ हिंसा विधेयक पारित की है? ठीक है, किसने की है? केरल, मणिपुर, असम या इनमें से कोई नहीं। आप इसका आंसर मुझे कमेंट्स में दीजिए। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, ठीक है, और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। और आप नए व्यूअर्स हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकॉन ज़रूर हिट करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।